अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों। यकीनन आप लोगों ने एक मुकाम से दूसरे मुकाम तक का सफ़र किया होगा। क्या आपने रास्ते से गुज़रते हुए इस तरह के बोर्ड, अलामतें, निशानात देखे हैं? इन निशानात को भला क्यों इस्तेमाल करते हैं? क्या आपने कभी गौर किया? हम जब क्रिकेट मैच देखते हैं तो हमें स्कोर कुछ इस तरह से नज़र आता है। इन्हें हम स्कोर बोर्ड कहते हैं। इन स्कोर बोर्ड की मदद से हमें खेल के बारे में मालूमात हासिल होती है। कुछ इस तरह भी हम मैच के स्कोर को समझते हैं। देखिए, इस शक्ल में हमें नज़र आ रहा है कि किस तरह दो टीमों के रनों में उतार या चढ़ाव हो रहा है, या इस तरह की तरसीब से हमें वाज़ेह हो जाता है कि भाई कौन सी टीम जीती है और कौन सी टीम हारी है। या कभी कभार हम कुछ इस तरह के नमूने भी देखते हैं, है ना? यहाँ पर हमको ये नज़र आता है कि भाई कौन सी ओवर में कितने विकेट गिरे हैं, कितने रन बने हैं। गर्ज़ के हमें मालूमात फौरी तौर पर शक्लों की मदद से हासिल हो जाती है। जैसा कि आप जानते हैं कि हम कोरोना से मुतासिर हालात से गुज़र रहे हैं। आए दिन हम कोरोना से जुड़ी खबरें अखबारात, टीवी, न्यूज़, सोशल मीडिया पर देखते हैं। इससे जुड़े आदाद, नंबरात, शुमारात मुख्तलिफ़ तज्ज़ियाती जदौल देखने के लिए मिलते हैं, जैसे कि आपके सामने ये दो नमूने पेश किए गए हैं ना। आपने यकीनन इस तरह से या इससे कुछ मिलते जुलते आदाद और शुमारात के जदौल देखे होंगे। यहाँ पर हमको इस ताल्लुक से जुड़ी हुई खबरें आसानी से समझ में आती है। इनके साथ साथ हमें कुछ ऐसी तस्वीर भी नज़र आती है जिसमें हमें, जिसको देखने पर हम फौरी तौर पर ये समझते हैं कि भाई हालात कैसे हैं। आपने गौर किया कि क्यों भला हिदायत मालूमात का अशकाली इजहार किया जाता है? चाहे स्टॉक मार्केट की खबरें हो, हमें वहाँ पर भी कुछ इस तरह की शक्लें नज़र आती हैं, या फिर इलेक्शन के नताइज हो, हमें कुछ ऐसी तरसीम की मदद से फ़ौरन समझ में आ जाता है कि भाई कौन सी पार्टी के वोट ज़्यादा है, कौन सी पार्टी आगे है, कौन सी पार्टी पीछे है। या फिर ज़राई पैदावार से मुतल्लिक कोई रिपोर्ट हो, तब भी हमें ऐसी तरसीमें देखने पे समझ आ जाती है कि भाई कौन सी फसल की काश्तकारी ज़्यादा है, कौन सी फसल की काश्तकारी कम है, कैसे तनासुब में जो है वो पैदावार चल रही है।
गर्ज हर जगह हमें ये तरसीमें नज़र आती हैं। आदाद, शुमारों या मोतियात को बाज़ औक़ात जिदौल की सूरत में तरतीब दिया जाता है, पेश किया जाता है, लेकिन जिदौल की सूरत में होने की वजह से बाज़ बातें हमें फौरी तौर पर समझ में नहीं आती। बिल्कुल उसी तरह प्यारे बच्चों, जैसे मैंने आपको शुरू में बताई थी कि आम इंसानों को समझने के लिए रास्ते के सिग्नल, बोर्ड वगैरह को जिस तरह निशानात से ज़ाहिर किया जाता है ताकि उसे एक बगैर पढ़ा लिखा इंसान या कम पढ़ा लिखा इंसान भी आसानी से समझ सके। बिल्कुल इसी तरह शुमारियात में आम लोगों को इसे समझने के लिए, इनकी तवज्जो मोतियात की अहम बातों की तरफ मबज़ूल करवाने के लिए मोतियात का अशकाली इजहार किया जाता है, जिसे हम तस, तरसीमी इजहार भी कह सकते हैं। जैसे कि प्यारे बच्चों, ये शक्ल देखिए, ये सादा सुतूनी तरसीम है, आपने गुज़िश्ता जमात में इसे पढ़े हैं। या देखिए, ये एक मुतस्सल सुतूनी तरसीम है, ये भी आपने पिछली जमात में सीखे हैं। दो सुतून यहाँ पर एक दूसरे से जुड़े हैं, है ना? हरे और गुलाबी रंग से इनको अलग-अलग बताया गया है, तो ये कहलाती है मुतस्सल सुतूनी तरसीम। आइए प्यारे बच्चों, इस सबक में हम कुछ नई तरसीमों का मुतालिया करते हैं। जैसे ये तरसीम, ये है आपके पास तकसीमी सुतूनी तरसीम। एक ही तरसीम में, एक ही सुतून में मुख्तलिफ मदों को तकसीम की सूरत में पेश किया गया है मुख्तलिफ रंगों की मदद से। या ये है आपके पास फ़ीसदी सुतूनी तरसीम। तमाम सुतून सौ सौ के बनाए गए हैं और उसमें तकसीम की गई है दो मदों को। इन्हें हम मुख्तलिफ रंगों की मदद से समझ सकते हैं। दो या दो से ज़ायद मदों को हम बता सकते हैं। आइए सीखते हैं कि हम किस किस तरह से ये तरसीमों को तरसीमी कागज़ पर खींचेंगे। यकीनन आपको बड़ा मज़ा आएगा।